सरकारी कार्यालियों में कर्मचारियों की लेट लतिफी सुधर नहीं रही है जिस कारण सीम फ्लाइंग को लगतार कारवाई करनी पड़ रही है इसी कड़ी में मंगलबार को सीम फ्लाइंग ने रिवाड़ी शहर के नागरिक अस्पताल में छापेमारी कर दी सीम फ्लाइंग की टीम का नेत्रितो डियेसपी राजश कुमार चेची ने खुद किया अस्पताल में बड़ी संख्या में डॉक्टर और स्टाफ गैर हाजर मिले टीम की कारवाई से अस्पताल में हड़कम मच गया सीम फ्लाइंग की ऑचक निरेक्शन के दौरान कुल पांच डॉक्टर समेत 25 कर्मचारी गैर हाजर मिले जिसके चलते टीम ने हाजरी रजिस्टर समेत अन्य रिकॉर्ट को कबजे में लेकर रिपोर्ट बना कर उच्च अधिकारियों को भेज दी है सीम फ्लाइंग की अस्पताल में शापेमारी की सूचना के बाद धरकम मच गया शापेमारी के बाद स्टाफ के कर्मचारियों के आने का सिलसिला जारी रहा लेकिन उन्हें गैर हाजर ही माना गया है CM Flying के टीम और गेर हाजर में डॉक्टर और स्टाफ के बारे में रिपोर्ट तयार कर रही है आगामी कारवाई की संतुती करते हुए रिपोर्ट को चंडीगर मुख्याले भीजा जाएगा बाकि ज्यादा तर चीख पाया गया है वह जो जो लोग नहीं आये थे उनके बारे में एक बार वह जाते हैं ऑस्पिटल्स में जो बार की एची पी एची हैं और कुछ एचेंट हैं तो थोड़ी देर में सारी रिपोर्ट आपको आपको बता दे कि कुछ दिन पहले सियम फ्लाइंग की टीम ने तैसील रिवाड़ी में भी चापे मारी की थी तैसील में 26 में से 13 कमचारी गयरहाजर मिले थे इससे पहले छेत्री परिवान प्राधिकरण के कार्याले में शापे मारी के दौरान 8 कमचारी विना किसी सूचना के गयरहाजर मिले थे सियम फ्लाइंग की टीम लगतार सरकारी विभागों में लेट लतीफी को लेकर कारवाई कर रही है इसके बावजूद भी सरकारी कार्यालियों में इस्थिती में कोई सुधार नहीं हो रहा है सत्य खबर के लिए रिवाड़ी से राजे शर्मा के रिपोर्ट